तो उन्होंने मुझे एक किताब दी इतनी बड़ी थी फोटो की किताब थी छे साल का बच्चा था मुझे आदिवासियों के बारे में इतना वालूम नहीं था किताब का नाम था तेंदू एक आदिवासी बच्चा और उसमें किताब एक आदिवासी बच्चे के बारे में थी और सारे के सारे चित्र सारे के सारे फोटो जंगल के बारे में उस बच्चे के बारे में उसके जीने के तरीके के बारे में थे और मैं दादी के साथ ये किताब पढ़ता था दादी मुझे समझाती थी, फोटो दिखाती थी एक दिन मैंने दादी से पूछा दादी, ये जो किताब है, ये मुझे सबसे अच्छी लगती है आपको इस किताब के बारे में क्या लगता है तो दादी कहती हैं कि राहुल ये जो किताब है ये हमारे आदिवासियों के बारे में किताब है ये हिंदुस्तान के पहले और असली मालिक है